Warm welcome to my channel. Well दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई मेरे सब्सक्राइबर या फिर अगर मुझे कमेंट सेक्शन में कोई स्पेशली रिक्वेस्ट करता है कि एक बार Portfolio Review करूं, तो मैं ज़रूर उसको पिक करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आप मेरे जैसे बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जो बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करते हैं, बहुत सारे डिफरेंट स्टॉक्स में पैसे लगाते हैं, लेकिन उनके लिए एक जनरल क्वेरी रहता है कि क्या हमारा इन्वेस्टमेंट सही है, क्या हमको बने रहना चाहिए। तो हर एक इंडिविजुअली स्टॉक पे बात करना तो डिफिकल्ट हो जाता है, लेकिन अगर किसी का Portfolio आप स्क्रीन पे देखो, आपको पता है कि कौन-कौन से स्टॉक में उन्होंने इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, तो बात करना थोड़ा सा ईजी हो जाता है। तो यहाँ पे ये जो जेंटलमैन है जिन्होंने अपना प्रोफाइल मुझे भेजा है, आप देख सकते हो यहाँ 13 लाख का इन्वेस्टमेंट है, लगभग लगभग कॉस्ट पे ही इनका है, 30,000 का इनका प्रॉफिट अभी चल रहा है, लेकिन स्टॉक पिकिंग इनका बहुत बेहतरीन है। यहाँ 32 स्टॉक्स इन्होंने सिलेक्ट किया है, एक्सेप्ट 4 से 5 स्टॉक जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत बेहतरीन प्राइस में इन्होंने इन्वेस्ट करके रखा है। अगर मैं सिक्वेंशियली पढ़ के बताऊं तो एफएल, एशियन पेंट्स, इन दोनों स्टॉक के बारे में मैंने इससे पहले वीडियो में बात किया है। FL is definitely in a consolidating zone, अभी थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है, लेकिन एक बहुत अच्छा बाई है। यहाँ पे एफएल स्प्लिट होने के बाद में ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ रुपये के प्राइस पे अवेलेबल हो रहा है। इससे पहले थोड़ा सा वो हाई प्राइस पे था, तो ये एक बहुत बेहतरीन बाई है इन्होंने। आप देख सकते हो 56 क्वांटिटी ग्यारह सौ रुपये के रेंज में उन्होंने लिया था, अभी 1300 चल रहा है, तो it's a very good buy. Asian Paints की अगर हम बात करें तो अगर आपको पेंट सेगमेंट में पैसा लगाना है तो निफ्टी 50 का स्टॉक चूज़ करना बेहतरीन है, इसीलिए उन्होंने एशियन पेंट लिया है जो कि निफ्टी 50 का हिस्सा रखता है। आप देख सकते हो यहाँ पे भी उनको 8000 का ऑलमोस्ट फ़ायदा हो रहा है, जबकि इन्वेस्टमेंट केवल इनका 26,000 है, तो ऑलमोस्ट 35% तक का इनका रिटर्न बैठ रहा है। तीसरी कंपनी है बोरोसिल रिन्यूएबल्स, यहाँ पे इनको 7,830 रुपये का यहाँ लॉस चल रहा है। एक बार अगर मैं चार्ट में आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं बोरोसिल रिन्यूएबल्स जो कंपनी है यहाँ पे वॉल्यूम बहुत ही लो है, इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव वॉल्यूम यहाँ पे नहीं है, जबकि यहाँ पे एक बार स्टॉक ने 800-900 लेवल देखा भी है, उसके बाद से एक कंटिन्यूसली यहाँ पे कंसोलिडेटेड जोन में बैठा हुआ है एंड हर बार जब वो अपना रेजिस्टेंस लेवल पे आता है वहाँ से एक बार उसको बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस मिलता है तो वो टूट के नीचे आ रहा है। तो कहीं ना कहीं at this point in time new buying के लिए भी रिकमेंड मैं नहीं करूंगा, लेकिन अगर आप रिन्यूअल्स में इन्वेस्ट करके बैठे हुए हैं, अगर आप कॉस्ट पे हो तो मुझे लगता है कि एट this stage आपको कॉस्ट में एग्जिट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम बहुत ही कम है, ज़्यादा मुझे मूवमेंट स्टॉक में नज़र नहीं आ रहा है। इस जेंटलमैन की अगर हम बात करें तो इन्होंने 635 के आसपास लिया हुआ है, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो साढ़े सिक्सटी थ्री थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, तो इन्होंने बहुत मैसिव इन्वेस्टमेंट किया है। तो एक लर्निंग दोस्तों हमेशा आपका यह है कि थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन ज़रूर ज़रूर आपको करना चाहिए अपने Portfolio में, लेकिन डाइवर्सिफिकेशन साथ साथ में आपको जो अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट है उसको भी फिक्स करना पड़ता है। अदरवाइज़ क्या है कि आपका जो प्रॉफिट लॉस का होता है कि एक कंपनी बहुत ज़्यादा चल गया, एक कंपनी बहुत ज़्यादा गिर गया, तो आपका एवरेज नहीं हो पाता है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ 61,000, कभी 26,000, देन कभी 63,000, then again 83,000, then again 33,000, 75,000, then चौदह 15,000। तो थोड़ा सा इन्फॉर्म आप अगर रह के इन्वेस्टमेंट करोगे, आपको पता है कि किस स्टॉक में कितना इन्वेस्ट करना है, एक ही अमाउंट अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो portfolio एवरेजिंग बहुत बेहतरीन तरीके से होती है। आप एक डिसाइड कर लो बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, जितना भी आपका कैपिटल हो, जितना भी आपका पोटेंशियल हो, उस हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट करो एंड वही अमाउंट आपको इन्वेस्ट करके चलना है, उससे ज़्यादा नहीं इन्वेस्ट करना है। उस हिसाब से आपका एवरेजिंग बहुत बेहतरीन होता है। <clears throat> तो नेक्स्ट कंपनी दोस्तों हम बात करेंगे सी डी एस एल की। ऑब्वियसली बी एस सी, um, जैसे ही अभी एन एस सी का भी लिस्टिंग आने वाला है, I P O निकलने वाला है, बी एस सी का ऑलरेडी लिस्टेड है, आपको पता है। सी डी एस एल, um, जो कि हमारे डिपॉजिटरी लिमिटेड है, यहाँ पे स्टॉक ने बहुत बेहतरीन मूवमेंट दिखाया था, बहुत, बहुत अच्छा पैसा लोगों को बना के भी दिया है। अगर मैं आपको सी डी एस एल का शेयर का प्राइस दिखाऊं, अगर मैं आपको लास्ट फाइव ईयर्स का भी दिखाऊं, तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट दो सौ रुपये के भाव से लेके फिफ्टीन हंड्रेड तक का भाव, तो सात साढ़े सात गुन, गुना पैसा लोगों ने बनाया है इसमें। लेकिन अभी ये प्योर एक कंसोलिडेशन जोन पे चल रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि जो लोग नए नए इन्वेस्टर थे कोविड के टाइम पे बहुत लोगों ने अपना पैसा इसमें लगाया था, बहुत ज़्यादा लोगों ने डीमैट अकाउंट ओपन किए थे, जिसके चलते यहाँ वॉल्यूम बहुत दिखा है। जैसे जैसे लोग फाइनेंशियली अवेयर होंगे, जैसे जैसे लोगों को पता चलता रहेगा कि sharemarket में पैसा बन सकता है, धीरे धीरे यहाँ पे वो इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे एंड यहाँ पे सी डी एस एल में भी आपको ग्रोथ दिखेगा। तो ये एक ऐसा स्टॉक है, ये portfolio स्टॉक है, इसको आपको शॉर्ट टर्म के हिसाब से नहीं देखना है, लंबी अवधि के लिए आपको सोचना है, तो आप इसमें आराम से पैसा बना सकते हो। अगर आप होल्डिंग करके रखे हो, अगर आपके डीमैट अकाउंट में है तो आप उसको बिंदास होल्ड करिए, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है। क्लीन साइंस की अगर हम बात करें तो इस पर भी वॉल्यूम बहुत कम रहता है, मिड कैप से लेके स्मॉल कैप के बीचों बीच यहाँ रहता है। मैं बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ क्लीन साइंस जो कंपनी है इसको लेके, क्योंकि यहाँ पे क्लीन साइंस ने ऑलरेडी सेम स्टोरी है सी डी एस एल जैसा कोविड के बाद बहुत पैसा बना के दिया है। पेशेंस अगर आप में नहीं है तो आपको इसमें भी एग्जिट कर जाना चाहिए। डीमार्ट की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत बेहतरीन इनको रिटर्न आ रहा है, seventy two, two hundred five six seventy seven thousand के आसपास प्रॉफिट आ रहा है। इन्वेस्टमेंट इनका सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, तो अप्रॉक्सीमेटली टेन परसेंट रिटर्न आ रहा है। डीमार्ट भी एक portfolio स्टॉक है, बिल्कुल सी डी एस एल जैसा। अगर आपके पास है तो आपको बेहतरीन स्टॉक है, आपको डेफिनेटली होल्ड करके चलना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करें ई मुद्रा कंपनी की। यहाँ पे दोस्तों फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड का यहाँ प्रॉफिट है। ई मुद्रा स्टॉक के बारे में मुझे उतना आइडिया नहीं है, तो मैं इस स्टॉक को यहाँ पे स्किप करना चाहूँगा। नेक्स्ट दोस्तों H D F C bank. Obviously आप कहोगे कि बैंकिंग सेक्टर में एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई सबसे की स्टॉक्स है, सबसे बेहतरीन स्टॉक्स है, इतना बड़ा portfolio है, बहुत पैसा इन्होंने बना के दिया है। लेकिन अगर आप मेरी पर्सनल ओपिनियन लोगे तो मैं बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ H D F C bank को लेकर, क्योंकि H D F C bank ने ऑलरेडी बहुत पैसा बना के दे दिया है और अभी एक वो स्टैंडर्ड ग्राफ मेंटेन करके चल रहा है। तो रातों रात यहाँ पे अगर आप मल्टी बैगर रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो तो H D F C bank is not a stock which can give you multi bagger returns. चालीस, पचास, साठ, एक सौ, दो सौ परसेंट रिटर्न आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। एक स्टैंडर्ड ग्रोथ अगर आपको चाहिए, portfolio स्टॉक बनाना है तो H D F C bank बहुत बेहतरीन है। लेकिन अगर आप ट्रेडर हो या फिर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो then H D F C bank counter से आपको दूर रहना चाहिए। इसके जगह आप भले ही Axis bank, I C I C I bank पे काम कर सकते हो, क्योंकि वहाँ वॉल्यूम भी ज़्यादा रहता है एंड वहाँ पे आपको शॉर्ट टर्म पे अच्छा पैसा मिल सकता है।
हिंदुस्तान यूनिलीवर जब से पतंजलि आया है तो थोड़ा सा इसका बिजनेस मॉडल डगमगाया हुआ है। यहाँ पे ऑब्वियसली इनको आप देख सकते हो छः हज़ार का इनको प्रॉफिट ज़रूर मिल रहा है, लेकिन बिल्कुल सिमिलर स्टोरी है एच बैंक जैसा। आपको हर कोई सलाह देगा कि हिंदुस्तान लीवर आपको हमेशा अकाउंट में रखना चाहिए, लेकिन मैं वही बात कहूँगा कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, आपको एक स्टेडी ग्रोथ चाहिए, एक परसेंटेज आठ परसेंट दस परसेंट से आप एनुअल रिटर्न से खुश हैं, तो इस तरह के जो निफ्टी फिफ्टी के बड़े बड़े दिग्गज स्टॉक्स है आप उसको लेके बैठे रह सकते हैं। एंड अगर आप लॉन्ग टर्म नहीं हो, अगर आप शॉर्ट टर्म हो, आपको चाहिए कि थोड़ा पैसा लगाऊँ एंड तुरंत छः महीना आठ महीना एक साल में अच्छा रिटर्न निकाल के निकल जाऊँ, देन फिर उसको री इन्वेस्ट करूँ, देन हिंदुस्तान लीवर जैसे जो कंपनी है इनको आपको थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इस पर उतना ज़्यादा रिटर्न तुरंत आपको नहीं मिलेगा। इंडिया सीमेंट, इन इनके पास आप देख सकते हो इन्वेस्टमेंट है, लेकिन इनको ज़्यादा रिटर्न नहीं आ रहा है। इंडिया सीमेंट भी बहुत डल चल रहा है, बहुत टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है एक तरह से। अगर मैं आपको इंडिया सीमेंट का यहाँ पे ग्राफ निकाल के दिखाऊँ, इंडिया सीमेंट, तो इंडिया सीमेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे इंडिया सीमेंट आपका अभी 235 के आसपास चल रहा है। तो यहाँ जो पिछला इसका रेजिस्टेंस था 234 के पास, उसको वो ब्रेक नहीं कर पाया, उसके बाद करेक्शन होके काफ़ी नीचे तक आ गया। आप देख सकते हो 150 के आसपास, और 150 के आसपास आने के बाद में बहुत ज़्यादा इसने रिटर्न बना के दे दिया है। तो ऑलरेडी यहाँ पे आप देख सकते हो ये 72.16 इसका आरएसआई चल रहा है। तो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स क्लियरली यहाँ शो करता है कि ये धीरे धीरे ओवरबॉट जोन पे जा रहा है। तो at this point in time it's not a very good price to enter. तो अगर आपके पास शेयर रखे हुए हैं तो फिर ठीक है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है, आप इसको नया बाई करने का सोच रहे हो, then at this point at this price आपको बाई करने के लिए नहीं सोचना है, क्योंकि ये थोड़ा सा ऑलरेडी आपका ओवरबॉट जोन पे जा रहा है। अगर करेक्शन होके नीचे ये आपको दो सौ रुपये के आसपास मिलता है, then it's a very good entry point. जो मेरा शेयर है दैट इज़ इंडिया मार्ट, ये भी बिल्कुल डी मार्ट जैसा स्टोरी है। तो अभी के लिए हम मैं इसको स्किप करना चाहूँगा, क्योंकि अगर आप portfolio में डी मार्ट होल्ड कर रहे हो तब इंडिया मार्ट आपको रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इंडिया मार्ट का जो फाइनेंशियल्स है या फिर टेक्निकल्स है वो उतना ज़्यादा आपको लुक्रेटिव नहीं दिखेगा। तो डेफिनेटली आप कॉस्ट पे हो, जैसे कि इनका आप देख रहे हो 116 का ही लॉस है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल लॉस है। तो मेरी सलाह यहाँ रहेगी आप इसको एग्जिट करके निकल सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट जो स्टॉक है आईआरसीटीसी, इन्होंने 678 पे लिया है। आप देख सकते हो अभी 707 है, बहुत ही माइनर यहाँ पे इनको प्रॉफिट मिल रहा है। आईआरसीटीसी जो स्टॉक है आईपीओ आने के बाद में लोगों को इसने बहुत अच्छा पैसा बना के दिया है। अगर आप ग्राफ यहाँ पे मैं आईआरसीटीसी का आपको दिखाऊं तो ये बहुत मैसिव इसमें लोगों ने पैसा बनाया है। ऐसा नहीं है कि लोगों को यहाँ पे लॉस हुआ है, क्योंकि मैं अगर आपको तीन साल का दिखाऊं जब से इसका आईपीओ निकल के आया था, आप देख सकते हो ये क्या बेहतरीन चार्ट है इसका। ये ऑलमोस्ट दो सौ रुपये के भाव से इसने बारह सौ सिक्स टू सेवन टाइम्स यहाँ पैसा बना के दिया है। लेकिन अभी ये बिल्कुल एक बहुत ज़बरदस्त एक कंसोलिडेशन फेज से गुजर रहा है। आप देख सकते हो बिल्कुल बॉक्स में के अंदर में ट्रेड कर रहा है। मोनोपोली बिजनेस है, तो यहाँ पे बिल्कुल ऐसा नहीं आपको सोचना है कि आप ओवरनाइट अभी बहुत ज़्यादा पैसा आपको कमाने मिलेगा, क्योंकि ये एक बार ऑलरेडी पैसा कमा के दिखा है।
ऐसा ही मूव दिखने के लिए इसको फिर से टाइम लगेगा, क्योंकि आप देख सकते हो वॉल्यूम भी बहुत लो है। ऐसा नहीं कि बहुत मैसिव वॉल्यूम में यहाँ ट्रेडिंग हो रहा है, लेकिन ये भी एक portfolio स्टॉक है, तो आप चाहो तो इसको होल्ड करके चल सकते हो। फ्रेश एंट्री के लिए definitely it's a very good buy point, आप चाहो तो यहाँ फ्रेश एंट्री भी कर सकते हो। दोस्तों जेपी पावर एक पेनी स्टॉक है। पेनी स्टॉक के बारे में पाँच दस रुपया का कंपनी है, ना तो इसका फंडामेंटल्स आप जज कर सकते हो ना टेक्निकल। तो अभी at this point of time इस वीडियो में हम पेनी स्टॉक के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट दोस्तों लक्ष्मी केमिकल, लक्ष्मी केम ऑर्गेनिक्स, ये जो कंपनी है इसका भी आईपीओ आने के बाद में बिल्कुल आईआरसीटीसी जैसा ग्रोथ स्टोरी है, बहुत अच्छा पैसा लोगों को बना के दिया है। लेकिन अभी ये भी बहुत कंसोलिडेशन फेज में चल रहा है, पैसा इसमें लोगों ने बहुत ज़्यादा लॉस भी किया है। आप देख सकते हो यहाँ भी इनको दस हज़ार का यहाँ लॉस हो रहा है। तो अगर आपको लक्ष्मी ऑर्गेनिक में इन्वेस्ट करना है तो अभी इन्वेस्टमेंट करने के लिए बहुत अच्छा रेंज है, क्योंकि इसमें मैं मुझे एक चीज़ बहुत पसंद है काउंटर में कि इस काउंटर में वॉल्यूम हमेशा अच्छा रहता है। तो अगर आपके पास लॉन्ग टर्म होराइजन का व्यू है तो आप इसको होल्ड करके छोड़ सकते हो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन साथ में आप शॉर्ट टर्म में इसको इन्वेस्टिंग के अलावा आप थोड़ा सा ट्रेडिंग एंगल में भी सोच सकते हो, क्योंकि ये काउंटर में बहुत अच्छा वॉल्यूम होता है, बहुत अच्छा इसमें ऑसिलेटर मूवमेंट होता है, तो आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म में भी पैसे बना सकते हो। तो उससे क्या होगा कि जो भी आपका लॉस का फिगर है वो धीरे-धीरे आप रिकवर कर सकते हो। तो मुझे डेफिनेटली ये स्टॉक बहुत पसंद है। नेक्स्ट दोस्तों Motherson Sumi and M Sumi, ये जो संवर्धना मदरसन ये नाम से जो अभी स्टॉक ट्रेड करी, बेसिकली ये दोनों कंपनी पहले एक ही एंटिटी हुआ करता था, उसके बाद इसने अपना बिजनेस डीमर्ज किया है, उसके बाद ये दोनों इंडिविजुअल एंटिटी बन गए हैं, उसके बाद से बहुत ही फ्लैटिश मूवमेंट है। At this point in time आपके पास अगर होल्डिंग में है, अगर आप कॉस्ट पे हो तो कॉस्ट टू कॉस्ट में यहाँ एग्जिट करने की सलाह दूंगा, लेकिन अगर आपके पास नहीं है, मैं अभी फ्रेश बाइंग के लिए यहाँ सलाह नहीं दूंगा। तो मदरसन ग्रुप से थोड़ा सा आपको अवॉइड करना चाहिए अभी। नेक्स्ट दोस्तों न्यूजन की अगर हम बात करें, न्यूजन जो कंपनी है सॉफ्टवेयर, ऑब्वियसली आपको पता है ओवरऑल जो नैस्डैक है, जो कि यूएस में जो Stock market है उसका जो आईटी इंडेक्स है वो नैस्डैक से पता चलता है। नैस्डैक का परफॉर्मेंस अगर आप over the period of time देखो, लास्ट एक साल में परफॉर्मेंस नीचे की ओर ही जा रहा है। इसका कहीं ना कहीं सीधा इफेक्ट हमारी इंडियन आईटी में भी है। आप टीसीएस उठा लो, विप्रो उठा लो, इन्फोसिस उठा लो, एचसीएल उठा लो, टेक महिंद्रा उठा लो, कोई भी आईटी कंपनी उठा लो, लार्सन एंड टूब्रो इन्फोटेक से लेके एक भी कंपनी ऐसा नहीं है जो कि आईटी में आपको अच्छा पैसा बना के दे रहा है। ये कंसोलिडेशन फेज है। इससे पहले वाले जो मैंने वीडियो portfolio का बनाया था वहाँ पे भी जेंटलमैन के पास काफ़ी सारे आईटी के स्टॉक्स थे, तो मैंने वहाँ पे भी बताया था कि आईटी का स्टॉक भी थोड़ा सा अभी आपको वेट करना पड़ेगा। अगर आप वेट नहीं कर सकते तो एग्जिट करने की सलाह रहेगी, लेकिन अगर आप वेट कर सकते हो then quarter two that is approximately आप मान के सकते चल सकते हो जून जुलाई 2023, उसके बाद से आपको आईटी में मूवमेंट आता हुआ दिखेगा। तब तक थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेज इसका लंबा चलने वाला है, तो यहाँ पे आप अगर चाहो तो इसको अवॉइड करके चल सकते हो।
नेक्स्ट दोस्तों L N G L fine, ये जो कंपनी है बेसिकली मैं इसका चार्ट भी चेक कर रहा था। ये बेसिकली एक नई कंपनी है जिसने रिसेंटली अपना आईपीओ लाया है। बहुत ज़्यादा इसमें बात करने वाला पोजीशन नहीं है क्योंकि बहुत नया स्टॉक है, थोड़ा सा इसको वेट एंड वॉच करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास ज़्यादा इनपुट्स नहीं है, तो इस कंपनी के बारे में मैं ज़्यादा इनपुट आपको नहीं दे सकता, इसको स्किप करते हैं। दोस्तों नायका की अगर हम बात करें, ये भी स्टॉक उतना ज़्यादा लुक्रेटिव मुझे इसीलिए नहीं लगता है क्योंकि जो न्यू एज बिजनेस है थोड़ा सा वॉलेटाइल है। अब जोमेटो का ही स्टोरी देख लो, नायका देख लो, जितना नया नया जो न्यू एज बिजनेस है इनको थोड़ा सा इसमें कंपनी में ट्रस्ट करके लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करने लायक अभी जो पोजीशन है वो नहीं है। क्योंकि यहाँ पे आपको एक चीज़ देखना पड़ेगा कि आप कभी भी कोई स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो तो वो लॉन्ग टर्म में आपको डिविडेंड दे रहा है कि नहीं, ईयर ऑन ईयर कितना उसमें ग्रोथ हो रहा है, आपको ओवरऑल शेयर का प्राइस भी बढ़ रहा है कि नहीं, कंपनी का सेल्स कितना अच्छा है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको लॉन्ग टर्म में दिमाग में रखना होता है, जो कि शॉर्ट टर्म में नहीं होता है। क्योंकि शॉर्ट टर्म में आपको सिर्फ चार्ट देखना है, ऊपर जा रहा है तो बढ़िया है, नीचे जा रहा है तो स्टॉप लॉस लगा के एग्जिट कर दो, तो बहुत सिंपल मैथ्स होता है। लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में आपको बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है। तो नायका जो स्टॉक है, न्यू एज बिजनेस है, इसमें डेफिनेटली मैं सलाह दूंगा यहाँ पे कॉस्ट टू कॉस्ट अगर आप है तो आप एग्जिट कर जाइए, क्योंकि ये जो कंपनी है ये सब कंपनी में पैसा बनने में टाइम लगने वाला है। सेम स्टोरी ओलेक्ट्रा का भी है, ये भी आपको पता है, वो जो इलेक्ट्रिक कंपनी है, गाड़ी वगैरह ये बनाते हैं, इस पर भी सेम स्टोरी है। तो न्यू एज बिजनेस से मैं थोड़ा सा यहाँ पे दूर रहने की सलाह दूंगा। नेक्स्ट है दोस्तों Paradeep, Paradeep forty two rupees, again it's not a penny stock but बहुत ही स्मॉल कंपनी है, बहुत ही छोटा सा कंपनी है, इसमें बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग, इसमें वॉल्यूम देखने को नहीं मिलता है, लेकिन ये यहाँ पे portfolio में आप देख रहे हो इनको बहुत अच्छा फ़ायदा मिल रहा है। फोर्टी टू रुपीज़ में लिया था, सिक्सटी रुपीज़ चल रहा है लगभग लगभग इसमें इनको ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट का फ़ायदा मिल रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ सलाह ये रहेगी एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट आप अपना प्रॉफिट यहाँ बुक कर लें एंड उसके बाद आप हाँ, जो आपका बाइंग प्राइस है उसको आप स्टॉप लॉस लगा के चले। लेकिन फ्रेश बाइंग के लिए अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो तब आप इस पर देख सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए इससे दूर रहना चाहिए। प्राज इंडस्ट्रीज़ जो कंपनी है इसमें भी बहुत ज़्यादा लोगों ने अच्छा खासा पैसा बनाया है, हालांकि इनका शायद बाइंग थोड़ा सा लेट में हुआ है जिसके चलते इनको अभी यहाँ पे उतना मुनाफा नहीं दिख रहा है। अदरवाइज़ अगर मैं आपको प्राज इंडस्ट्रीज़ का ग्राफ निकाल के दिखाऊं आप देख सकेंगे इसमें बहुत अच्छा लोगों ने पैसा बनाया है। देख सकते हैं ये एग्जैक्टली सिक्सटी वन के रुपीज़ से फोर हंड्रेड सिक्स से सेवन टाइम्स इसमें भी लोगों ने पैसा बनाया है। यहाँ इनका बाइंग पोजीशन थोड़ा सा सही नहीं है, जैसा मैंने बताया था कुछ चार पांच स्टॉक इनका सिलेक्शन का जो प्राइस है वो सही नहीं है। स्टॉक्स बेहतरीन है लेकिन प्राइस जो जिस प्राइस पे उन्होंने एंट्री लिया है वो उतना अच्छा नहीं है। तो अगर आपके पास प्राज इंडस्ट्रीज़ अभी है तो आप डेफिनेटली होल्ड करिए, लेकिन अगर नहीं है, फ्रेश जो बाई करना चाह रहे हैं जो नए इन्वेस्टर्स हैं उनको मैं कहूँगा कि अभी आपको थोड़ा सा प्राज इंडस्ट्रीज़ को अवॉइड करना चाहिए। एक बार ये वापस तीन सौ साढ़े तीन सौ के लेवल पे आ जाए तो आप फिर से इस पर एंट्री लेने के लिए सोच सकते हो।
<clears throat> नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे रूट मोबाइल कंपनी की। रूट मोबाइल ये कंपनी के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में कवर किया था, आप जाके उसको चेक कर सकते हो। तो अभी के लिए मैं इसको स्किप करूंगा। डेफिनेटली पिछले वीडियो को आप देखिएगा, थोड़ा सा लेंथी वीडियो है क्योंकि उसमें बहुत सारे ऑलमोस्ट मैंने बात किए थे लाइक फिफ्टी सिक्सटी कंपनीज़ के बारे में। सो ये वीडियो थोड़ा सा लेंथी हो ही जाता है दोस्तों, इतने सारे वीडियो के बारे में, इतने सारे कंपनी के बारे में अगर मुझे बात करना हो, हर एक कंपनी के बारे में एटलीस्ट एक महीना एक मिनट अभी मैं बात करूँ तो ये वीडियो आप समझ सकते हो आधे घंटे का हो जाता है। तो फिर मैं, मैं कोशिश करता हूँ फास्ट बात करके जितना भी कवर कर सकूँ। तो रूट मोबाइल, टाटा एलेक्सी, ये दोनों मैंने कवर किया था, लेकिन टाटा एलेक्सी सेम स्टोरी है। यहाँ देख रहे हैं टाटा एलेक्सी में अच्छा खासा प्रॉफिट आ रहा है, तो मेरी यहाँ सलाह यही रहेगी कि अगर आईटी सेक्टर में आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो आप प्रॉफिट बुक करके निकल जाएँ। कॉस्ट टू कॉस्ट है तब भी निकल जाए, क्योंकि आपको इसके बाद फिर करेक्शन में डिप में अच्छा खासा बाई करने का मौका मिलेगा। अगर आपके पास पैसा काफ़ी है, आपको उतना इमीडिएट फंड ज़रूरत नहीं है, तब आप बिंदास उसको भूल सकते हैं, क्योंकि आईटी सेक्टर जैसे मैंने मैंने बताया Q two twenty twenty three तक आपको टाइम लगेगा जब तक पैसा मिले। नेक्स्ट दोस्तों तीन जो कंपनी है, Tata Motors, Tata Power, Tata Steel, इसमें बात करने की कोई ज़रूरत मुझे लग नहीं रही है क्योंकि यहाँ पे इनका बाइंग प्राइस उतना ज़्यादा ख़राब नहीं है। हालांकि टाटा एलेक्सी भी टाटा ग्रुप से ही है, लेकिन ओवरऑल क्योंकि आईटी का मार्केट उतना अच्छा नहीं है, इसके चलते मैंने एग्जिट करने के लिए कहा। Tata Motors, Tata Power, Tata Steel, ये तीनों एसआईपी स्टॉक्स हैं। जब भी आपको मौका मिलता है आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो इसमें इनका जो होल्डिंग है ये डेफिनेटली बना के रखना चाहिए। किसी के पास भी अगर हो तो ये आपको बेचना नहीं है, आप जस्ट उसको आराम से होल्ड करिए। <clears throat> नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें थिरुमलाई केमिकल, ये बहुत इंटरेस्टिंग मुझे लगता है। थिरुम थिरुमलाई केमिकल्स की अगर हम बात करें, ये दोस्तों मेरा फेवरेट काउंटर है। मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हालांकि इसमें ज़्यादा वॉल्यूम भी नहीं है, लेकिन यहाँ मुझे इसका एक चीज़ बहुत बेहतरीन ये लगता है कि आपको शॉर्ट टर्म में बहुत ये पैसा कमा के आपको बढ़िया मौका देती है। अब अगर छः महीने का भी ग्राफ देखो तो यहाँ पे एक बहुत बेहतरीन स्विंग ट्रेडिंग का काउंटर है, हमेशा थोड़ा सा ऊपर फिर नहीं लो, फिर ऊपर लो, ऊपर लो, ऊपर। ये बहुत बेहतरीन चार्ट है। ऐसा स्टॉक एक ड्रीम स्टॉक है। अगर आपको ऐसा स्टॉक मिले तो आप इसको होल्ड पे रखिए एंड उसको बिंदास ट्रेड करते रहिए, क्योंकि ये कोई portfolio स्टॉक नहीं है कि आपको मल्टी बैगर बना के देगा, बहुत ज़्यादा पैसा बना के देगा, कि जितना पैसा उसको बना के देना था उसने बना दिया, लोगों ने प्रॉफिट बुक भी कर लिया एंड उसके बाद अभी ये वो अपना बॉक्स में ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हो ये एक लॉन्ग टर्म चार्ट में अगर आप देखो ये एग्जैक्टली एक बॉक्स के अंदर में ही ट्रेड कर रहा है एंड शॉर्ट टर्म में भी ये छोटे छोटे यहाँ पे आपको बॉक्स बनाता हुआ नजर आएगा। तो आप एग्जैक्टली देख सकते हो छोटे छोटे स्ट्रक्चर में। तो ये जो काउंटर है ये बिल्कुल ट्रेडिंग काउंटर है। अगर आपके पास होल्डिंग पे है तो मैं आपको सलाह ये दूंगा, अगर प्रॉफिट में हो तो आप यहाँ प्रॉफिट बुक कर जाओ एंड इस पर डेली बेसिस पे थोड़ा थोड़ा ट्रेडिंग करने की कोशिश करो। ट्राइडेंट एक मेन जो पेनी स्टॉक है, इसमें लोगों ने पैसा बहुत बनाया है। फ्यूचर के हिसाब से अगर देखा जाए तो पेनी स्टॉक है तो इसका कोई भरोसा नहीं है, तो आप अगर थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं तो आप कैपिटल इसमें डिप्लॉय करके रख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की सलाह मैं नहीं दूंगा। छोटा मोटा एक अमाउंट जो अगर ज़ीरो भी हो जाए आपको फ़र्क नहीं पड़ता है, वैसा एक अमाउंट आप इन्वेस्ट करके छोड़ सकते हो।
नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे इन्होंने लेके रखा है वैभव ग्लोबल। वैभव ग्लोबल आपको पता है ये जो पेप्सी वगैरह कंपनी है उसका इंडिया का जो मार्केटिंग है वो वैभव ग्लोबल कंपनी देखती है। वैभव ग्लोबल ने हाल ही में अपना ये बोनस लेके आए थे, इसके बाद से इसका प्राइस थोड़ा सा करेक्शन हुआ है, थोड़ा सा यहाँ पे डामोडल चल रहा है, इतना ज़्यादा मूवमेंट आपको देखने को नहीं मिल रहा है। हालांकि अगर आप देखो कहीं ना कहीं इसका भी थोड़ा बहुत मोनोपोली बिजनेस है, तो अच्छा स्टॉक है, इसको मैं होल्ड करने की सलाह दूंगा। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम विप्रो की बात करें, आईटी स्टॉक में मैंने जैसे कहा आईटी स्टॉक में अगर आप प्रॉफिट में हो, जैसे कि यहाँ इनको बीस हज़ार का लॉस है तो यहाँ तो एग्जिट करने की सलाह नहीं रहेगी, यहाँ पे आप डेफिनेटली होल्ड करेंगे। लेकिन अगर आप कॉस्ट टू कॉस्ट चल रहे हो आपको एग्जिट डेफिनेटली कर जाना चाहिए, क्योंकि आपको आगे बहुत सारा मौका मिलेगा जहाँ पे लो प्राइस पे आप बाई कर सकोगे। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, आप होल्ड कर सकते हो, आपको दिक्कत नहीं है। देन ऑब्वियसली आप डेली लॉग इन करके चेक भी नहीं करोगे कि आपका क्या पोजीशन चल रहा है, तो इस हिसाब से आप इसको होल्ड करके छोड़ सकते हो। फाइनली जो लास्ट कंपनी है दोस्तों, थर्टी टू का स्टॉक्स इन्होंने लेके रखा है, जैसे मैंने बताया था। तो उसमें जोमेटो की बात करें तो न्यू एज स्टॉक है। इससे पहले नाइका के टाइम पे मैंने जोमेटो के बारे में भी डिस्कस किया है। तो ये सब काउंटर ऐसे ही हैं कि अगर आपको पैसा मिल रहा है, प्रॉफिट मिल रहा है, एग्जिट कर जाना चाहिए। यहाँ आपको सात सौ रुपये मिल रहे हैं, ये भी बहुत है। अगर आपको बाद में डिप मिलता है तो आप ले सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए ये जो न्यू एज कंपनीज है इससे मैं थोड़ा सा अभी दूर रहने की सलाह दूंगा। सो दोस्तों ये थर्टी टू स्टॉक्स हमने डिस्कस किया। माफ़ कीजिएगा अगर वीडियो बहुत लेंथी हो गया, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि इतने सारे स्टॉक्स के बारे में अगर बात करना है तो टाइम तो लग जाता है। लेकिन वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर भी करिएगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको क्या अच्छा लगा क्या नहीं अच्छा लगा। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत होता है, आपको पता है, इतने देर से मैं बोल भी रहा हूँ, इतने सारे स्टॉक्स के बारे में आपको आइडिया भी दे रहा हूँ, थोड़ा भी आपको इससे कोई फ़ायदा मिला है तो आप ज़रूर इनकरेज करिए ताकि ऐसा ही चैनल ग्रो करता रहे। सब्सक्राइब करके चलिए एंड बेल आइकन प्रेस करके रखिए ताकि कभी भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ऐसे ही वीडियो अगर मेरे को कंटिन्यू रखना है, इसके लिए ज़रूरी है कि मुझे डिफरेंट डिफरेंट पोर्टफोलियोज़ मिलते रहें, डिफरेंट लोग अपने पोर्टफोलियो शेयर करते रहें, तभी जाके मुझे नया कंटेंट मिलेगा वीडियो बनाने के लिए। तो अगर आपको लगता है कि आपको अपने पोर्टफोलियो को रिव्यू करवाना है तो मैंने Whatsapp नंबर दे के रखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप बेझिझक Whatsapp नंबर पे अपना डिटेल्स भेज सकते हो। आपका जो नाम आइडेंटिटी है वो हमेशा हिडन रहेगा, क्योंकि ये एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, किसी का नाम लेके किसी का पोर्टफोलियो डिस्कस करना नहीं है। तो यहाँ पे जितो भी लर्निंग है वो सबके लिए है, आपके मेरे लिए एक लर्निंग है। इसीलिए ज़रूरी है कि लोग अपना पोर्टफोलियो शेयर करें ताकि मेरे पास भी स्टॉक्स हो जिसके बारे में मैं बात कर सकूँ। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके ज़रूर एनकरेज करिएगा। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप चाहो तो मुझे सोशल मीडिया, Twitter, Telegram पे भी फॉलो कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करिए एंड मैं बहुत जल्द मिलता हूँ। Thank you so much.